नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं news one eleven. बात करेंगे आज एक hospital की लापरवाही की और उसके बाद से जिस तरीके से जो मरीज के परिजन हैं क्या कुछ आरोप लगाया है, किस तरीके से राजधानी पटना में इस तरह से जो बड़े hospital हैं वो इस तरीके की लापरवाही कर रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि पटना के विक्रांत sahyog hospital में एक बड़ी लापरवाही सामने आई है। क्या मामला?
देखिए, जहाँ तक पटना की बात करें sahyog hospital की, तो ऐसे बहुत सारे hospital हैं जहाँ हमेशा कुछ ना कुछ गड़बड़ी को लेकर हंगामा वगैरह होता रहता है।
हंगामा होते रहता है, बिल्कुल।
इसी के दरमियान बारह अप्रैल को एक महिला वहाँ एडमिट हुई थी hospital में, प्रसूति के दौरान उसकी मौत हो गई, जो कि परिवार ने उसके परिजनों ने डॉक्टर पे आरोप लगाया कि उसका किसी नस कट जाने के कारण उसकी मौत हो गई है, जिसे लेकर परिजनों ने काफ़ी हंगामा किया, तोड़फोड़ भी किया। उसके बाद सड़क जाम भी किया था और वहाँ प्रशासन भी पहुंचे थे और उसके बाद अस्पताल के डायरेक्टर से लेकर जितने कर्मचारी थे फरार हो गए थे।
सड़क जाम भी किया था उस दिन पर, बिल्कुल फरार हो गए थे। ये तो बारह तारीख की घटना है हुई जब इस तरीके से घटना हुई कि परिजनों ने आरोप लगाया, हंगामा किया, सड़क जाम किया। अगर आज की बात करें तो इस तरीके से क्या कुछ वहां पर हो रहा है अभी, क्या परिजन वहीं पर हैं या फिर किस तरीके से प्रशासन काम कर रही है, मामले की जांच चल रही है क्या?
देखिए, अभी अगर ताज़ा अपडेट की, की बात करें तो ताज़ा अपडेट ये है कि पटना के जो डी एम कुमार रवि हैं, उन्होंने आदेश दिया पी एम सी एच की तीन सदस्यीय टीम के गठन कर गठित गठित करके उसको देखा जाए और जो पोस्टमार्टम हो रहे हैं उसको वीडियोग्राफी के दौरान पोस्टमार्टम पूरा किया जा रहा है और जो बेसरा है, बेसरा को बाहर मतलब लेबोरेटरी में भेजा जाएगा, उसके बाद ही स्पष्ट हो पाएगी कि उसकी मौत कैसे हुई और किस तरह से हुई।
क्या विक्रांत, जिस तरीके से जो डॉक्टर जिस डॉक्टर पे ये आरोप लगा है या फिर जिस hospital पे हम आरोप की बात कर रहे हैं, परिजनों ने आरोप लगाया है, उसके तहत से कोई स्पष्टीकरण आया है क्या? क्या क्या वो कुछ बता रहे हैं क्या कि हुआ क्या था एक्चुअली में?
देखिए, अभी डॉक्टर की बात करें तो अभी किसी से बात नहीं हो पाई है, लेकिन पा, पाटलिपुत्रा के थाना में उनके निदेशक जो है एन के लाल एन के लाल और डॉक्टर स्वर्णलता श्रीवास्तव के ऊपर केस दर्ज कर दिया गया है और बाकी वो पुलिस अपने तरह से काम कर रही है।
बिल्कुल काम कर रही है। तो इस तरीके से जब आज की अगर अपडेट की बात करें तो पटना के डी एम कुमार रवि ने इसके जांच के लिए तीन सदस्यीय टीम को गठित कर दिया है, जिसमें पी एम सी एच के डॉक्टर होंगे विक्रांत।
जी जी
तो पी एम सी एच के वो डॉक्टर होंगे, तीन सदस्यीय टीम गठित की गई है जो इस मामले की जांच करेगी। हम आपको बता दें कि महिला प्रसूता पीड़ित थी और जैसे ही उसके बच्चे का जन्म हुआ महिला की मृत्यु होगी और बच्चा फिलहाल सही बताया जा रहा है क्या विक्रांत?
हाँ, बच्चा अभी फिलहाल सही है।
बच्चा बिल्कुल सही है। हालांकि परिजनों ने उसके बाद से डॉक्टर्स पर, अस्पताल प्रशासन पर लापरवाही का आरोप लगाया। जिस तरीके से हमारे सहयोगी विक्रांत बता रहे हैं कि नस कटने की बात कर रहे हैं, परिजन की महिला की नस कट गई थी, उसकी वजह से उसकी मौत हो गई, ब्लीडिंग ज़्यादा हुई और मौत हो गई, ऑपरेशन सही तरीके से नहीं किया गया, ये सीधे तौर पर परिजनों का आरोप है। हालांकि बारह तारीख को ही परिजनों ने सड़क जाम किया, हंगामा किया, उसके बाद से तमाम जांच की गई और आज कुमार रवि जो पटना के डी एम हैं उन्होंने जांच के आदेश दे दिए हैं। देखना अब ये होगा कि किस तरीके से जांच होती है, क्या कुछ इसका निकल कर आता है। लेकिन news one eleven आपसे अपील करता है कि अगर आप इस तरीके से परेशान होते हैं तो अगर आप किसी डॉक्टर से जाते हैं मिलने के लिए तो पहले उस डॉक्टर के बारे में जानकारी ज़रूर ले लें क्या कुछ है। अब विक्रांत, अगर डॉक्टर्स की लापरवाही की बात करें तो ऐसे मामले कई आते रहते हैं और कैसे लोग डॉक्टर को एक क्या जिला प्रशासन या फिर डॉक्टरों को जो एसोसिएशन है, क्या उनको ये नहीं लगता है कि इस तरीके से एक डॉक्टरों की टीम गठित की जाए जो लोगों को सलाह मशवरा दे कि कहाँ आप इलाज बेहतर हो सकता है, कहाँ सही डॉक्टर्स इलाज कर सकते हैं, कहाँ लापरवाही कम की जाती है? क्या इस तरीके से कुछ नहीं किया जा सकता है? क्योंकि क्योंकि लोगों की जान की कीमत होती है, ये बात सबको समझनी चाहिए और इस तरीके से लापरवाही वो कैसे कर सकते हैं, बड़ा सवाल है ये।
देखिए, सबसे बड़ी सबसे बड़ी बात यह है कि जितने भी पटना में अधिकतर जो नर्सिंग होम है, hospital है, ये प्राइवेट सब ज़्यादातर देखा जाए तो बाईपास में ज़्यादा आपको मिलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
और पटना की राजधानी की बात करें तो यहाँ जो कुछ ऐसे अस्पताल भी हैं जो कि जितने जो डॉक्टर हैं वो बाहर से मंगवाते हैं, मतलब वो जो जी जी हाँ जी बिल्कुल है ही नहीं।
बिल्कुल उनके पास अपने डॉक्टर्स हैं ही नहीं, वो डॉक्टर्स के क्लिनिक हैं ही नहीं। कुछ ऐसे भी क्लिनिक्स पटना में हैं जो डॉक्टर्स के हैं ही नहीं, वो सिर्फ नाम के लिए खोले गए हैं। डॉक्टर्स को हायर किया जाता है वहां पर। अगर आप वहां पर भर्ती होते हैं तो बाहर से डॉक्टर्स को बुलाया जाएगा, वो डॉक्टर्स टाइम टाइम देंगे आपके लिए कि कब वो आ सकते हैं कब नहीं। अगर कुछ इमरजेंसी होती है तो आप फंस सकते हैं। तो इसलिए बेहद ज़रूरी है कि आप सही जगह का चुनाव करें, सही hospital जाएं, बेहतर जहां सुविधा आपको मिलती है, जहां पर आपको विश्वास हो, आप वहीं अपना इलाज कराएं। क्योंकि यहां पर इस तरीके से हम बता रहे हैं और देखने को भी यह मिलता रहता है कि आप कहीं hospital में जाते हैं तो वहां डॉक्टर नदारत रहते हैं और फोन करके फिर बुलाया जाता है। ऐसे काफ़ी क्लिनिक है और हम जिला प्रशासन से अपील करते हैं कि अगर इस तरीके से जो क्लिनिक चल रहे हैं उस पर कोई ना कोई कार्रवाई की जाए, क्योंकि लोगों की कीमत होती है और उनकी जान की कीमत भी होती है, तो इसको समझना बेहद जरूरी है। फिलहाल बड़ी खबर में इतना ही, लेकिन ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे YouTube channel को SUBSCRIBE करना ना भूलें। आप हम Facebook पर भी लाइक कर सकते हैं, आप हमें Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। BIHAR JHARKHAND के साथ साथ देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारी website news one eleven dot com पर भी क्लिक करना ना भूलें। वहां पर आपको न्यूज से रिलेटेड ताज़ा अपडेट्स मिलते रहेंगे। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
नमस्कार।
News one eleven के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।